दूनिया वर्ल्ड वार के मुहाने पर पहुँच चुकी है एक तरफ इसराइल और हमास की जंग की आग मिडिल इस्ट को तपा रही है तो दूसरी तरफ डेर साल से जारी रूस और युक्रेन की जंग से दुनिया में संकट गहरा रहा है लेकिन सबसे गंभीर संकट दुनिया के सामने तब खड़ा होगा जब इसराइल हमास की जंग सीरिया लेबनान के रास्ते इरान में एंट्री करेगी इरान इस वक्त मिडिलीस्ट का सूपर पावर है ऐसे में इरान की जंग में एंट्री से मिडिलीस्ट के सारे समीक्रण ही बदल जाएंगे दरसल मध्यपूर में अचानक ही एक दशक में एक ताकतवर मुल्क की तरह उभर कर सामने आया है इरान पिछले पांस सालों से इरान अपने हत्यारों की नुमाईश कर अमेरिका और इसराइल को चिड़ा रहा है इरान की बढ़ती सेन्य ताकत के चलते आज वो मध्यपूर के 16 देशों में सबसे ताकतवर मुल्क के तौर पर खुद को स्थापित कर चुका है इसकी बड़ी वज़े ये है कि अमेरिका और इसराइल की आँखों में आखे डाल कर इरान अब नेगोसियेशन करने लगा है क्योंकि आज के समय में इरान के हत्यारों के तरकश में हर वो तीर है जो इसराइल को नेस्तो नाबूद तो अमेरिका तक कोहरा मचा सकता है यही वज़े है कि इरान को मद्यपूर्व का सुपर पावर कहा जा सकता है इरान भगोलिक परिस्तितियों की वज़ह से समुद्री महाशक्ती है एक अनुमान के मुताबिक इरान के पास साड़े पांच लाख एक्टिव सैनिक और धाई लाख रिजर्व सैनिक है अज आपको हम बताएंगे इरान के उन हत्यारों के बारे में जिनका हल्ला पश्चमी देशों में मचा है तो जिनके चलने से इसराइल में कोहरा मच सकता है आखिर इरानी सेना की चार डिविजनों में ऐसी क्या खास बात है कि वो हर मोर्चे पर जंग के लिए तैयार खड़ी दिखाई दे रही है सबसे पहली बात इरान की ड्रोन शक्ती की हाल के सालों में इरान ने निगरानी और लडाकू ड्रोन विक्सित करने में जबरदस्त कामियावी हासल की है इरानी सेन ने अधिकारियों का दावा है कि तेहरान अलग-अलग प्रनालियों और तक्नीकों पर आधारे तिंजनों वाले ड्रोन बनाने में आतनिर्भर है वहीं इरान की चारों सेनाएं किसी भी प्रकार के ड्रोन संचालन और मिशन को अंजाम देने के लिए तैयार हैं चाहे वो थल सेना हो या जल सेना हो या वायू सेना या फिर वायू रक्षा सेना हो इरान की ड्रोन फैक्टरी से अराश, कियान, करर, मोहाजर, कमान 22, कामी केस ड्रोन, शहीद 136 ड्रोन और तमाम अलग-अलग तरह के ड्रोन बाहर निकले हैं जिनकी अपनी अलग-अलग शमताएं हैं लेकिन इरान का सबसे शक्तिशाली ड्रोन है मोहाजर 10 इरान का मुहाज़र 10 ड्रोन इसराइल तक अटेक करने की ताकत रखता है ये ड्रोन लगातार 24 घंटे तक उड़ान भरने में सक्षम है ये ड्रोन 210 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से उर सकता है ये 2000 किलोमीटर तक उड़ान भर सकता है ये हमला करने के साथ साथ जासूसी करने में भी माहिर है तीन सो किलोग्राम तक के वार हैड ले जा सकता है ये अलग-अलग हतियार और बम ले जाने में सक्षम है मुहाज़र दस ड्रोन अमेरिका के Q9 Reaper की तरह दिखाई देता है इस ड्रोन की खासियत है कि इसके अनावरन में खुद इरान के राश्पती इबराहिम राइसी मौजूद रहे थे इसके अलावा इरान का कमान 22 ड्रोन 3000 किलोमीटर तक मार कर सकता है ये ड्रोन अपने साथ 300 किलोग्राम विस्फो टक ले जा सकता है जमीन और समुद्र दोनों से ही इस ड्रोन को लाँच किया जा सकता है इरान का सबसे एहम मोहाजर ड्रोन एक गाइड़ बम है जो कि अत्याधुनिक निगरानी उपकरण ले जाने में सक्षम है अब अगर इरान की मिसाइल पावर को देखें तो एक-एक मिसाइलें इरानी सेना की ताकत में जोश भर रही है इरानी सेना ने इस बार सेना दिवस परेड में कादर क्रूज मिसाइल का प्रदर्शन किया था जो की मध्यमदूरी की एंटी शिप मिसाइल है इसके अलावा हवा से जमीन पर मार करने वाली लेजर गाइड़ सक्तार मिसाइल को भी नुमाया किया तो साथ ही हवा से हवा में मार करने वाली फकॉर 90 मिसाइल को भी दुश्मन के सामने रखा इरान की मिसाइलों की गुण अमेरिका तक पहुँच चुकी है हाल ही में इरान ने अवाज की स्पीड से 16 गुना तेज चलने वाली तूफानी मिसाइल बनाने का दावा किया है इरान ने इस हाइपरसॉनिक मिसाइल का नाम फतह रखा है पत्य मिसाइल की रेंज 1400 किलो मीटर तक है यानि ये अमेरिकी शेहरों को भी निशाना बना सकती है इस मिसाइल को लेकर इरान का दावा है कि ये किसी भी डिफेंस सिस्टम को भेद कर निकलने में सक्षम है इरान के इस दावे के साथ ही उसके पास बैलेस्टिक मिसाइलों का जखीरा तैयार होता जा रहा है इससे पहले इरान ने लिक्विट फ्यूल पर चलने वाली मिसाइल का सक्सेस्फुल टेस्ट किया था इस मिसाइल की तकनीक इरान ने उत्तरकोरिया से ली थी इस बैलेस्टिक मिसाइल को इरान ने खुर्रम शहेड टू नाम दिया है इरान की ये मिसाइल 2000 किलो मीटर तक मार करने में सक्षम है साथ ही 1500 किलो ग्राम का वार हेड ले जाने में सक्षम है इस मिसाइल का चौथा वर्जन इरान ने लॉंच किया है इससे पहले पिछले साल इरान ने खैबर नाम की बैलेस्टिक मिसाइल का परिक्षन कर हर कंप मचा दिया था खैबर मिसाइल को लेकर इरान का दावा है कि ये 2000 किलो मीटर तक टारगेट को नेश्टो नाबूद कर सकती है इस मिसाइल को ट्रक पर लॉंचर के जरिये टेस्ट किया गया था खैबर मिसाइल ना सिर्फ 2000 किलो मीटर तक जा सकती है बलकि ये साथ में 1500 किलो ग्राम बारूद भी ले जा सकती है इसके अलावा इरान के पास मिसाइलों का ऐसा भंडार है जिसने खुद अमेरिकी सेना को चुका दिया था यूएस सेंटरल कमाइंड के जनरल केनित मैकेंजी का दावा है कि इरान के पास 3000 से ज्यादा बैलेस्टिक मिसाइले हैं जो की परमाणू पेलोड ले जाने में सक्षम है अब आपको इरान की दूसरी मिसाइलों के बारे में भी बताते हैं हाला कि इरान की मिसाइलों की एकदम सटीक जानकारी किसी के पास नहीं है एक अनुमान के मुताबिक एरान के पास जमीन से जमीन, जमीन से आस्मान, आस्मान से आस्मान, आस्मान से जमीन, पानी से आस्मान तक मार करने वाली सारी मिसाइले हैं इरान की मशहूर मिसाइलों के नाम है शहाब, कयाम, गदर, एमाद, खुर्रम शहर, मेशकट, कुज, पावे, सफीर इरान की मिसाइलें लिक्विड और सॉलिड फ्यूल से चलने में सक्षम है, इनकी मार हजार किलोमीटर से ज्यादा है, इरान के पास शॉर्ट रेंज बैलेस्टिक मिसाइल और मीडियम रेंज बैलेस्टिक मिसाइलों का जखीरा है इन सब के अलावा इरानी सेना के पास स्वदेशी निर्मित एयर डिफेंस सिस्टम है, इस सिस्टम में विमानों और ड्रोन के साथ साथ क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइलों को मार गिराने वाले डामावेंड स्रेटेजिक एंड लॉंग रेंज सिस्टम, नासिक पॉर्टी नेविगेशनल एसिस्टेंज नेविगेशन सिस्टम मजीज शॉर्ट रेंज एयर डिफेंस सिस्टम शामिल है, आज भले ही इरान और अमेरिका के बीच तनाव चरम पर है, लेकिन इसके बावजूद साल 2003 में इराक की तरह इरान पर अमेरिका को हमला करना आसान नहीं होग इराक के तुलना में आज इरान बेहधी शक्तिशाली देश बन चुका है, इरान अपनी जंग लड़ने की स्टाइल से अमेरिका को जबरदस्ट टक कर देने की हैस्यत रखने लगा है, ऐसे में अगर इसराइल हमास की जंग इरान के मुहाने पर पहुंचती है, तो दुनिय बहुत गंभीर नतीजे भुगर सकती है, इरान के पास सेना के अलावा रेविलुशनरी गाड कॉप्स और कुज आर्मी भी है, कुज आर्मी सीरिया लेवनान और इराक में प्रॉक्सी सेना खड़ी करने में मदद करती है, वही रेविलुशनरी गाड कॉप्स को सेना से भी की नुक्सान पहुंचा सकती है अगर किसी वज़े से अमेरिका इरान पर हमला करता है तो फिर ये जंग सिर्फ दो मुलकों तक सीमित नहीं रहेगी अमेरिका के साथ जहां साओधी अरब और इसराइल का युद्ध में कूदना मजबूरी होगी तो वहीं लेबनान सीरिया यम जैसे देश इरान के लिए जंग में उतर जाएंगे ऐसे में अगर जंग हुई तो उसका विद्धवन्स सिर्फ मध्यपूर्व तक सीमित नहीं रहेगा झाल